Hello everyone, welcome to vipshu academy. आज जो worksheet आप लोगों की आई है, आपकी worksheet नंबर 27 है, मैथ्स की है, class 6 के लिए और उन, अ, 29 दिसंबर 2020 के लिए आई है। टॉपिक है प्रैक्टिकल ज्योमेट्री। इसमें हम प्रैक्टिकल ज्योमेट्री के बारे में पढ़ेंगे। आप सभी के पास ज्योमेट्री बॉक्स होगा, उसमें आप लोगों ने बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स देखे होंगे, तो उन्हीं सब चीज़ों को हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। जो सबसे पहले आपके ज्योमेट्री में दिखाई देता है वो आपको क्या दिखाई देता है? स्केल, है ना। आमतौर की भाषा में हम इसको स्केल कहते हैं, मैथ्स की लैंग्वेज में इसको हम कहते हैं रूलर। रूलर में एक साइड सेंटीमीटर होता है, दूसरे साइड इंचेस होते हैं और इसका काम स्कूल इसका काम होता है, अ, लाइन खींचने का और लाइंस का मेज़रमेंट करने का। उसके बाद जो आपके कम, अ, ज्योमेट्री में आप लोग देखते हैं वो देखते हैं इस कंपास को। कंपास के एक दो, अ, एक साइड जो है, अ, पेंसिल जो है, अ, डाली जाती है, दूसरी साइड पॉइंटेड हिस्सा होता है और इसका यूज़ हम सर्कल बनाने के लिए या फिर स्केल से लेंथ को नापने के लिए भी करते हैं और आर्क्स वगैरह भी ड्रॉ होती है इस तरह से, ठीक है। उसके बाद डिवाइडर, डिवाइडर के दोनों ही पॉइंटेड एंड्स होते हैं, अ, दोनों पॉइंटेड एंड्स होते हैं और ये लेंथ को कंपेयर करने के, के लिए यूज़ होती है। उसके बाद ये जो है आप लोगों का सेट स्क्वायर्स बोलते हैं इसे, और ये ट्रायंगुलर शेप में होते हैं और इन, ये जो है परपेंडिकुलर लाइन या फिर पैरेलल लाइन ड्रॉ करने के लिए यूज़ की जाती है। तो परपेंडिकुलर लाइन इस तरह से होती है, यहाँ पे जो 90 डिग्री का एंगल बनाता है, और पैरेलल लाइंस ऐसी होती हैं एक दूसरे के सामने जो कभी भी एक्सटेंड करने पर भी नहीं मिलती है आपस में या कटती नहीं है। उसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट्स, अ, आप लोगों के ज्योमेट्री बॉक्स में होता है वो है ये डी, जिसको आमतौर की भाषा में हम सभी डी बोलते हैं, लेकिन मैथ्स की लैंग्वेज में इसे हम कहते हैं प्रोट्रैक्टर। अ, वो ट्रैक्टर जैसा होता है गांव में ना, वो वाला ट्रैक्टर नहीं समझ रहा, ये होता है प्रोट्रैक्टर, ठीक है। तो इसके जो है 0 से लेकर वन, 180 तक के एंगल्स इसमें इंडिकेट होते हैं और ये एंगल बनाने के काम आता है। और अभी आप लोगों ने सारे, अ, जो है ज्योमेट्रिकल इंस्ट्रूमेंट्स आप लोगों ने समझ लिए हैं। तो आइए ये, अ, पिक्चर जो है एक हाउस दिया गया है और इसमें करना क्या है, आपको कॉपीज़ में ये वाला काम करना है। इसमें करना क्या है, इसमें जितने भी, अ, यहाँ पर ज्योमेट्रिकल टूल्स जो यूज़ किए गए हैं, ज्योमेट्रिकल टूल्स जो आप लोगों को यहाँ पर, अ, यूज़ हुए हैं इस पिक्चर में, वो आपको यहाँ पे नाम लिखने हैं उनके। और एनी 4, ठीक है, 1 2 3 4 है, अगर इससे ज़्यादा दिख रहे हैं तो आप लिख सकते हो, और शेप्स लिखनी है यहाँ पर। तो यहाँ पर पहले आप लोगों को एक स्केल दिखाई दे रहा है, तो यहाँ ज्योमेट्रिकल टूल्स में आप पहले लिखेंगे स्केल, देन आपको ये सेट स्क्वायर दिखाई दे रहे हैं तो आप लिखेंगे सेट स्क्वायर्स, ठीक है। और उसके बाद में आप लोग स्पेलिंग्स बिल्कुल ध्यान से लिखना, मैं दोबारा लिख देती हूँ। ये वाला मैं करवा रही हूँ ज्योमेट्रिकल टूल्स, ठीक है, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है। तो फर्स्ट पहले हम लिखेंगे यहाँ पर स्केल, स्केल को हम कहते हैं रूलर, ठीक है। सेकंड है आपका ये सेट स्क्वायर्स, देन थर्ड है आपका, ये आपको दिखाई दे रहा है, ये है प्रोट्रैक्टर, ठीक है, ये है प्रोट्रैक्टर, इसके नीचे जो बना हुआ है प्रोट्रैक्टर। और जो ये बना हुआ है ये है आपका कंपास, कंपास, ठीक है। और ये जो दिखाई दे रहा है ये, ये डिवाइडर, ठीक है। तो ये थे आपके चार लिखने थे, तो आप लोग ये चार लिख लेना, scale, ruler, set squares, protractor and compass. तो यहाँ पे वीडियो पॉज करके उतार लीजिएगा। उसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन है आप लोगों का, यहाँ पर शेप्स, इस पिक्चर में कौन कौन सी शेप दिखाई दे रही है, ये देखो एक शेप तो मुझे ये ट्रिपेजियम की दिखाई दे रही है, है ना, तो यहाँ पे आप लिखेंगे ट्रिपेजियम, ठीक है। दूसरी शेप मुझे दिखाई दे रही है इसकी रेक्टेंगल की, तो आप लोग लिखोगे रेक्टेंगल। उसके बाद मुझे ये सर्कल दिखाई दे रहे हैं दो, तो आप लोग लिखोगे सर्कल। उसके बाद में यहाँ पर मुझे ये ट्रायंगल भी दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर लिखेंगे ट्रायंगल। और कुछ दिखाई दे रहा है आप लोगों को, तो जो भी आप लोगों को यहाँ पे दिखाई दे रहा है वहाँ लिख सकते हो। तो ये मुझे तो ये एक पैरेललोग्राम भी दिखाई दे रहा है, ये देखो, है ना। तो अगर आप लोग चाहो तो लिख सकते हो एक और, हालांकि आप लोगों को यहाँ पे स्पेस चार के लिए दी है, तो आप लोग कोई भी एनी फोर लिख लेना इसमें से, रेक्टेंगल, ट्रेपेजियम, सर्कल, ट्रायंगल, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। तो ये थी आज की आप लोगों की worksheet, बस इतना ही आप लोगों का काम था। अगले, अगर आप लोगों को worksheet समझाने का तरीका, वीडियो पसंद आई हो तो please like it and don't forget to share this video with your friends. और वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, जो भी न्यू है इस चैनल के ऊपर, जो फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं। So till next week and next worksheet, goodbye from here, take care, stay home and stay safe, keep learning my dear learners. Thank you so much.